हलो दोस्तों, आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे सावले पन से छुटकारा पाया जाए दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने सावले पन की वज़े से हर जगा जाना पसंद नहीं करते हैं और अपने आप पे बहुत शर्मिंदी की फील करते हैं। दोस्तों उन सब के लिए मैं बता दू कि आज मैं एक ऐसा नुस्खा लेके आई हूँ जिसके मात्र 15-20 दिन के यूज से आप पा सकते हैं गोरी तवचा और अपने सावले पन से छुटकारा। दोस्तों बहुत ऐसे लोग हैं जो अपनी सावली तवचा से छुटकारा पाने के लिए बहुत सारे कॉस्मेटिक्स यूज करते हैं लेकिन इसके बावजूद उनको अपने सावले पन से छुटकारा नहीं मिलता है। आज की जमाने में सावला रंग एक तरह का अविस्राप माना जाता है। अगर महिलाएं सावली हो तो उन पे बहुत सारे ताने मारे जाते हैं या उनकी बहुत सारी परिशानियों का सामना भी करना पड़ता है। दोस्तों ये सिर्फ महिलाओं की समस्या नहीं है, पुरुषों में भी ये समस्या बहुत ही जादा है, आज की रेट में हर कोई चाहता है well-maintained और handsome या फिर beautiful दिखना, जिसके लिए उन्हें सावले रंग से छुटकारा पाना बहुत जरूरी है, दोस्तों ये तो हमारे मन की बात है कि सावले और गोरे रंग का भेदभाव, दोस्तों इनसान को दिल से यानि कि उसके स्वभाव से माना जाता है ना कि उसके गोरे चहरे से, लेकिन आज की डेट में त्वचा यानि कि गोरा चहरा बहुत माइने रखता है, जिसके लिए साव लेपन से छुटकारा पाकर गोरी तवचा पाएंगे जिससे आपको कहीं भी सर्मिंदी की महसूस नहीं करनी पड़ेगी दोस्तों जो सामली तवचा होती है या फिर डार्क स्कीन जो होती है उसके रीजन बस दोई तीन है जैसे कि धूप में निकलना अगर आप धूप में ज सामली हो सकती है दोस्तों जयादा कॉस्मेटि Medien करने से भी आपकी तवच्य साहा में सारी कैमिकल्स होते पर चुटकार नहीं देएं बलकि आपको और भी परेशानियां नहीं अब के साथ-साथ आपको जुर्णीया और बहुत सारी परिशानियां देती हैं तो दोस्तों आप सबने देखा होगा कि जब आप साबुन से चहरा धूलते हैं कुछ देर के लिए तो आपके चहरे में मानो रौनक ही आ गई होती है एकदम गोरा सा चहरा लेकिन बस कुछी देर में वो गोरा चहरा चुठियों में गाइब हो जाता ह और आप फिर से अपने साबुली तवचा को पाते हैं दोस्तों ये सिर्फ इसलिए होता है कि साबुन में कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो आपके चहरे की गंदिगी को निकाल देते हैं लेकिन वो जड़ से नहीं निकाल पाते हम यू कह सकते हैं कि उपरी तवचा तो हमार चुटकारा पाएंगे वो भी मात्र 15 से 20 दिनों में आईए दोस्तों मैं आपको बताती हूं पहला नुस्का जिसके लिए हमें चाहिए बादाम गाय का दूध इस नुस्के को यूज करने के लिए आपको सुबह बादाम को भीगोना है और इस नुस्के को साम में आजबान है जब बादाम पानी में भीग जाए अच्छी तरह इसे छिल कर कद्दू कस में कसले या फिर आप अच्छे से इसका पेस्ट बना ले बिना पानी के इसके बाद इसमें दूध मिलाए और इसे एक पेस्ट जैसे कि आप मास्क बोल सकते हैं फेस पे लगानी के लिए इतना दूध डाले और इसे अच्छी तरह मिला कर रख ले अब इसे रात को सोने से दस मिनट पहले अपनी तवचा पे लगाए और इसे पूरी रात रहने दे अगले दिन सुबह इसे अच्छी तरह ठंडे पानी से धुल ले इसके बाद कोई भी मोईस्चुराइजर क्रीम लगा कि आपको एक गलास दूद की साथ बादाम खाना है रूजाना आपको इस पेस्ट का यूज करना है यानि लेप लगाना है साथ ही एक गलास दूद की साथ बादाम खाना है ऐसा करने से मात्र 15-20 दिन में आप पाएंगे गोरी त्वचा और अपने सामलेपन से छुटकारा पाएंगे तो दोस्तो मैं आपको बताने वाली हूं दूसरा नुस्खा इसके लिए हमें चाहिए बेसन गाय का दूद और एक बरतन अब हमें बरतन में एक चमच बेसन लेना है और दूद से मिलाना है दोस्तो इसको भी उसी तरह बनाना है जैसे कि आप मास्क बनाते हैं, इतना ही दूद डालके पेस्ट बना ले, अब इस पेस्ट का इस्तमाल आप करें, लगाने के बाद कम से कम 15-20 मिनिट रहने दे, इसके बाद ठंडे पानी से वाश कर ले, इस पेस्ट का यूज आप रेगुलर 15-20 दिन करते हैं, तो आप पाए निखरी और गोरी तवचा पा सकते हैं और या तो यूँ कहें कि आप लाइफ टाइम के लिए गोरी तवचा पा सकते हैं और सामले पन से छुटकारा पा सकते हैं तो आएए दोस्तो मैं आपको बताती हूँ तिसरा नुस्का जिसके लिए हमें चाहिए तीन नीम्बू दोस्तो हमें एक गलास गुनगुने पानी के साथ एक पूरी नीमबू का रस डाल कर पीना है इससे आप अपना मुटापा भी कम करेंगे साथ ही आप अपने सावले पन से भी छुटकारा पाएंगे लेकिन दोस्तो इस नीम्बू का इस्तमाल आपको सुबह खाली पेट में करना है इससे आपको रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा साथी आपको रोजाना नहाने के पानी में दो नीम्बू का रस नी चोड़ कर उस पानी से नहाना है ऐसे आप रेगुलर 15 से 20 दिन करेंगे तो आप पाएंगे सावलेपन से छुटकारा और गोरी निखरी त्वचा दोस्तो आप इन तीनो नुस्कों में से दो नुस्का एक साथ इस्तमाल कर सकते हैं आप चाहे बादाम और दूद का पेश्ट रात में लगाएं और सुबह बेसन का लेप लगाएं और फिर नहाले नीम्बू के पानी से तो आप बहुत जल्द इसका फाइदा देख सकते हैं लेकिन दोस्तो अगर आप दूद और बादाम लेते हैं और साथ ही नीम्बू और पानी लेते हैं तो ये आपके लिए नुकसान दे हो सकता है दोस्तो तो इसलिए आप इन तीनों में से मात्र दो नुस्कों को ही एक साथ इस्तमाल करें जो आपके लिए बहुत फाइदे मं और इससे आपकी सावली तवचा भी खत्म होगी और आप पाएंगे गोरी व निकरी तवचा इसके साथ दोस्तों हमें कुछ चीजों का ध्यान रखना है जैसे हमें आईरन युक्त खाना खाना है दूद पीना है दही मुली चुकंदर पालक मेथी अंगूर आउला सेव नारि केसर बादाम और बहुत सारे पौश्टिक अहार लेने हैं आप याद रखे ऐसे ही फल लें जो आपकी तवचा को निखारे जो आपको बहुत फायदा करेगा और हरी पत्तिदार सबजिया खाना आपके लिए बहुत ही उत्तम होगा अगर आप रोजाना एक ग्लास फल का ज सब्स Tá官 इसलिए कहा जाता है जल ही जीवन है हमें रोजाना कम से कम 4-5 लीटर पानी पीना चाहिए यह हमारे शरीड के लिए बहुत फायदेमंद होता है हमें रोजाना हरी पत्तेदार सबजिया खाना चाहिए जिससे हमें बहुत सारी प्रोटीन मिलती है जिससे हमारे शरीर को बहुत सारी बीमारियों से लड़ने की दाक्त मिलती है आपको रोजाना कम से कम 40 मिनट तक सुबह में वॉक करना चाहिए जिससे आपको फ्रेश हवा मिलेगी और आपकी त्वचा निखर जाएगी और आपको मिलेगा सामलेपन से छुटकारा उमीद करते हों दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आपको हमसे कुछ पूछना है या फिर आप किसी परेशानी का हल ढून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मेलेंगे आपकी प्राब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू तरीकों के साथ जिससे आप अपनी परेशानी को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए हेल्थी रहें, फिट रहें, खुश रहें, तैंक यू